हेलो गाइस, कैसे हैं आप? और आज हम बनाने जा रहे हैं, ये देखिए हमारे कुरकुरे से appe, सारी सब्जियों मिला के हम appe बनाएँगे। देखिए कितने बढ़िया बनते हैं ये। और इसके लिए हम सबसे पहले हमने एक बाउल लिया है, बाउल में हमने एक कप सूजी को ऐड करा है। अब एक कप सूजी हमने डाल दिया, उसके बाद हमने हाफ कप हमने दही को भी ऐड कर दिया है। और इसको मैं दोनों को अच्छी तरह से फेंटूंगी, कुछ देर इसको चलाऊंगी। देखिए ये चल रही है और ये अच्छी तरह मिला के मैं इसको अपने अच्छी तरह मिला के मिक्स करके मैं इसको कम से कम 10 से 15 मिनट तक के लिए इसको ऐसे ही ढक के रख दूँगी। देखो घुल गया हमारा, ये सूजी घुल गई है। और फूलने के लिए मैं रख दूँगी 10 से 15 मिनट के लिए। तो ये बहुत टेस्टी बनते हैं खाने में। तो आज मेरा मन कर रहा था, चलो बच्चे भी कह रहे चलो शाम के टाइम बना लेते हैं, चलो बनाना शुरू करते हैं। और अब इसके बाद मैंने ये सूजी को मैंने ढक के रख दिया 10 से 15 मिनट के लिए। मैंने अब ये सब्जी भी काटी हूँ। ये जो गाजर है, अब जो नई गाजर है इस आ रही है, इसको मैं, इसको भी मैंने एक गाजर को काट लिया है। और अब मैं शिमला मिर्च भी काट रही हूँ। एक शिमला मिर्च लिया है, एक गाजर लिया है। और ये सब मैं काट के छोटे छोटे टुकड़ों में पीसेस में मैं कर लूँगी। इसको मिक्स करके सब कुछ डाल के मिक्स करके हम जो बनाते हैं खाने में बड़े स्वाद भी लगती है और सब पसंद करते हैं, खाने में टेस्टी भी लगती है सारी चीज़ों की बना के। और देखिए इसके बाद आ जाते हैं हम, ये हमने एक टमाटर भी ले लिया। ऐसे इसी तरह से छोटे छोटे ये टमाटर को भी इसी तरह से कट कर लूँगी मैं। हम्म, ये देखो मेरे टमाटर भी मैंने काट रही हूँ। और हमारे चैनल को जो सब्सक्राइब करें, जो नए हैं सब्सक्राइब करें और लाइक भी करें, शेयर भी करें, कमेंट करके बताएं कैसा हम बना रहे हैं। तो अब इसके बाद आ जाते हैं, हमने जो ये सब्जी काट के रख ली है, सूजी देखिए हमारी फूल गई है, 15 मिनट हो गए हैं देखिए। और इसके बाद में ये जो सब्जी मैंने काटी है इसको भी मैं ऐड कर दूंगी। ये सब मैं इसको इसमें मिला दूंगी, मिक्स कर दूंगी। अब इसे कोई भी बना के खा सकता है, जब मन आए वो तब भी खा लो। मैं कभी कभी बना लेती हूँ, जब मन करता मेरा तब मैं बना के बच्चों को सबको खिला देती हूँ। तो ये भी खाना चाहिए, खाना तो खाते, ये भी बीच बीच में खाते रहना चाहिए। और अब इसके बाद जो मैंने साथ में प्लेट रखी हुई है उसमें मैंने ये प्याज, हरी मिर्च, धनिया ये भी काट के रखा हुआ है। अब सबसे पहले मैंने इसको हरी मिर्च मिक्स कर दिया है और प्याज भी मैंने डाल दी है। और उसके बाद आ जाते हैं धनिया पे, हरा धनिया भी मैंने डाला है।
इन सबको डाल के देखो कितने ऊपर तक सब्ज़ी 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 ज़्यादा लग रही है। और मैं इसको अच्छी तरह से मिला लूँगी और मैं आ जाती हूँ। मैंने ये जीरा भी थोड़ा सा जीरा ले ले, जीरा डाल दिया है इसमें। और उसके बाद मैंने ये नमक भी ऐड करा है, एक चम्मच और स्वाद अनुसार। और थोड़ा सा कम से कम दस से बारह काली मिर्च मैंने पीस के इसमें वो भी ऐड कर दिया है। इससे बड़ा अच्छा टेस्ट आता है, ये ज़रूर खानी चाहिए, आँखों को फ़ायदेमंद रहता है। ये हमें ज़रूर खानी चाहिए, सब्जियों में भी और हर चीज़ों में खानी चाहिए। तो अब आ जाते हैं यहाँ पे मेकर मैंने गैस पे गरम कर लिया है, देखो कैसे धुआँ उठ रहा है। और उसके बाद मैंने ये घी, देसी घी थोड़ा थोड़ा इसमें डाल लिया, सब सांचे में मैंने डाल दिया है। ये सबको डाल के मैं अच्छी तरह से उसके बाद में ये जो मैंने बनाया है हाँ सूजी का घोल मैंने बनाया है, मैं इसको इसमें सब मैं भर दूँगी मेकर में। सब में डाल के इसको मैं मंदी मंदी गैस पे पकाऊँगी और तेज़ गैस तो रखनी नहीं है, ताकि तेज़ गैस रखेंगे तो जल जाएँगे। ये देखिए सब मैं इसमें ऐड कर दूँगी, देख सकते हैं आप, सब मैं इसमें भर रही हूँ। और ये थोड़े थोड़े थोड़ा ऐसी इस तरह से नीचे से अच्छी तरह से सिकेंगे, कुरकुरे भी हो जाते हैं और खाने में भी बड़े टेस्टी लगते हैं। चाय के साथ खाओ, कैसे भी खाओ, और चटनी के साथ बहुत मज़ा आता है खाने में। तो भी मैं कुछ देर पाँच मिनट तक मैंने इसको ढक दिया है और देखो ऊपर से पक के तैयार भी हो गए, सूख गए, नीचे से बन के भी तैयार हो गया। अब ऐसे ऊपर से मैंने घी फिर से लगा दिया ऊपर, और इसको मैंने जब घी सबसे लगाया ताकि घी से इससे है ना ये मतलब मतलब चिपकेगा नहीं, बिना घी के मतलब ये चिपकेगा नहीं और सही बिल्कुल बनेंगे जल्दी से। अब इसको मैं पलट लूँगी, पलट के देखो, पलट के भी मैं इसको पीछे से ऊपर से जो ये ये भी अच्छी तरह से सेकना है। एक अब मैं ये स्पून की मदद से मैं इसके देखो मैं पलट लूँगी। ये चाकू से तो नहीं निकल पा रहा है, मतलब मुझसे नहीं हो पा रहा जल्दी। देखो स्पून की मदद से मैंने ये इसको पलट रही हूँ। अब इसको सारे मैं इसी तरह से पलट लूँगी। पलट के देख सकते हैं आप, अब ये मैंने सारे ठीक इसी तरह से सब मैं पलटती जा रही हूँ घुमा घुमा के, और ये जल्दी से एकदम निकल भी जाते हैं, टाइम नहीं लगता इसमें। और देख सकते हैं अब सारे मैंने घुमा के पका लिए हैं और पक के तैयार हो गए हमारे appe. और आप भी ज़रूर बनाइएगा, खाइएगा, खिलाइएगा। और तो कमेंट में बताना हमारे appe कैसे बने हैं। देखिए मैं आप प्लेट में भी सर्व कर रही हूँ, निकाल रही हूँ।
तो आप भी ज़रूर बनाइएगा, खाइएगा। तो वीडियो को लाइक, शेयर करें, कमेंट करें कि बताएँ कैसे बना है और न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो देख सकते हैं अब हमारे बन के appe बन के तैयार हो गए, गर्मा गर्म appe बन के
खाइए आप भी।
क्या बनाया मम्मी?
तैयार हो गया। और खाइए, खिलाइए आप भी।
appe बन के तैयार हो गई appe बनाए।
और ये देखिए साथ में हमने हरी चटनी
देखने में तो बहुत टेस्टी लग रहे हैं।
देखो कितने बढ़िया बने ना।
और मीठी चटनी
वाह।
खाना गरम गरम देखो।
हमने वो भी रखा। आप देख सकते हैं, मैं अभी तोड़ के दिखाऊँगी। गर्मा गर्म खस्ता appe बन के रेडी हो गए हैं,
आप टेस्ट करो पहले। वाह देख।
कितना गरम गरम।
देख सकते हैं।
अच्छा बना है।
ये देखिए अभी भी इसके अंदर भाप निकल रही है और बन के कितना मतलब ये भी देखो गाजर गाजर आ रही है, सब्जियां ज़्यादा आ रही है इसमें और इसी से तो टेस्टी बनती है।
बहुत गरम।
सब्जियां ज़्यादा डालें सूजी में, बहुत ही टेस्टी बनती है। देख सकते हैं, देखो मैं अब खा के बताऊंगी। देखो बहुत ही यम्मी गर्मा गर्म बन के तैयार हो गए और बहुत खाने में बहुत टेस्टी लग रही है, अच्छी बनी है। और ये हमारे appe चटनी ज़रूर आप भी बनाइएगा, खाइएगा, खिलाइएगा। और चलते मिलते अगले व्लॉग में। Thank you.